नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनोद प्रजापत और आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Technical Vinod पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि स्पेस एप्लीकेशन सेंटर की जो वैकेंसी थी 2020 की, उसके अंदर अभी जो एग्ज़ाम होने वाले हैं उसके लिए जो एग्जामिनेशन सेंटर को चूज़ करना है वो किस प्रकार से चूज़ करना है, उसकी पूरी प्रोसेस को आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो यहाँ पे देखिए, मैंने इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है सेट की वो ओपन कर रखी है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिखाई देगा करियर सेक्शन। तो यहाँ पे मैं करियर सेक्शन के ऊपर क्लिक करता हूँ। जैसे क्लिक करूँगा यहाँ पे ये एक नोटिस आ जाएगा जो कि इसमें बताया गया है आपको क्या क्या अपलोड करना है, किस तरह से अपलोड करना है और कौन सी डेट से कब तक। तो ये 20 अप्रैल से 30 अप्रैल के बीच में आपको ये अपलोड करना है। लास्ट डेट का इंतज़ार नहीं करें, जल्दी से जल्दी याद रखें, इसको अपलोड करें। इसमें इन्होंने पहले ही सारे इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं कि इनका कोई भी जिम्मेदारी नहीं होगी अगर आपने अपलोड नहीं किए ये सारे, आपने examination city, latest photo, latest signature अगर नहीं अपलोड किए तो इनका कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगा और आपका एडमिट कार्ड जनरेट नहीं होगा। तो चलिए यहाँ पे इसको अप्लाई करने के लिए यहाँ पे नीचे लिंक फॉर ऑनलाइन पोर्टल के लिए यहाँ पे अप्लाई लिख रखा है, तो यहाँ पे मैं अप्लाई पे अब क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही अप्लाई पे क्लिक करूँगा यहाँ पे ये सारे इंस्ट्रक्शन इनके आ चुके हैं। ये देखिए, ये सारे इंस्ट्रक्शन इन्होंने दे रखे हैं। मैं इसको थोड़ा सा जूम करके आपको बता देता हूँ। देखिए क्लियरलिटी, ये सारे कि इसमें इन्होंने बोला है कि लास्ट डेट और टाइम का इंतज़ार नहीं करें, अभी इनको फिलअप करें, ये चीज़ उन्होंने बता रखी है। और जब फिलअप आपका फॉर्म फिलअप हो जाता है तो उसका आपको प्रिंट आउट निकाल के रख लेना है फॉर द फ्यूचर रेफरेंस के लिए। ये सारी चीज़ें हैं। फिर इसका जो स्टार्टिंग टाइम डेट का जो डेट है वो है 20 अप्रैल से 30 अप्रैल तक का इसका टाइम दिया गया है आपको। यहाँ पे आपको ये सारे इंस्ट्रक्शन केयरफुली रीड करना है और फिर यहाँ पे आपको इस चेक बॉक्स को चेक कर लेना है। फिर यहाँ पे क्लिक here to login पे चले जाना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, क्लिक here to login. अब यहाँ पे आपके सामने यहाँ दिखाई दे रहा है इस तरह का एक न्यू पोर्टल पे इन्होंने अपन को रीडायरेक्ट कर दिया है, जहाँ पे कैंडिडेट लॉगिन है। यहाँ पे आपको यूज़र आईडी और यहाँ पे आपको पासवर्ड फिल करने हैं। तो यहाँ पे आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पे फिल करना है और फिर आपको कैप्चा फिल करके यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं इसको जल्दी से आ, फिल करके लॉगिन पे क्लिक कर देता हूँ। वहाँ पर लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का एक इंटरफेस दिखाई देगा, जहाँ पे ओटीपी ऑथेंटिकेशन के लिए बोला जाएगा। तो यहाँ पे आपको जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो आपका जो भी ओटीपी होगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जो आपने फॉर्म फिलअप किया उस टाइम जो प्रोवाइड किया है उस पर आपके ये ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे मैं करता हूँ जनरेट ओटीपी पर क्लिक। इसके बाद यहाँ पे ये आपको कैप्चा फिल करने के लिए बोलेगा, तो मैं यहाँ पे जल्दी से कैप्चा फिल कर देता हूँ। कैप्चा ये मैंने फिल कर दिया है। अब मैं यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। अब ये देखिए यहाँ पे मेरे पास ओटीपी आ चुका है। मैंने जैसे ही उस कैप्चा को फिल किया तो यहाँ पे मेरे ओटीपी आ चुका है। अब मैं यहाँ पे ओटीपी को फिल करके और यहाँ पे वैलिड ओटीपी पे क्लिक करूँगा। अब मैं यहाँ पे वैलिड ओटीपी के पास यहाँ पे इसके ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे वैलिड ओटीपी के ऊपर क्लिक करने के बाद ये देखिए इस तरह का फॉर्म आपके सामने खुल के आ जाएगा। अब ये देखिए ये मेरा फॉर्म ओपन हो चुका है यहाँ पे। अब ये लिख रखा है कि you your login is successful, kindly complete your application by clicking on click here to fill application form at right top corner of the page. तो ये राइट टॉप कॉर्नर के ऊपर यहाँ पे लिख रखा है click here to fill application form. अब यहाँ से अपनी मेन प्रोसेस स्टार्ट होती है। अभी तक वो ऑथेंटिकेशन कंप्लीट किया था उन्होंने कि जो एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड है और जो ओटीपी सेंड करके इसने पर्सन को ऑथराइज किया था। इसके बाद अब यहाँ पे अपना मेन प्रोसेस स्टार्ट होता है। यहाँ पे अपन को क्लिक करना है click here to fill application form. तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ क्लिक here. कुछ टाइम लेगा, ये फॉर्म को लोड किया जा रहा है यहाँ पे। और अब यहाँ पे इन्होंने कुछ इंस्ट्रक्शन है तो इन्होंने प्रोवाइड किया, आप इसको पढ़ के और यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ मैं। फिर अब आ जाते हैं अपन अपने फॉर्म के ऊपर। ये अपनी डिटेल्स यहाँ पे इन्होंने प्रोवाइड कर रखी हैं। अब यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे आ, तीन आपको एग्जामिनेशन सिटी यहाँ पे चूज़ करना है। तो यहाँ पे ये जो सारी सिटीज़ यहाँ पे इन्होंने शो कर रखी हैं, जैसे अहमदाबाद है, बेंगलुरु है, भोपाल है, चंडीगढ़ है, चेन्नई है, देहरादून है, गुवाहाटी है, हैदराबाद है, कोलकाता है, लखनऊ है, मुंबई है, नागपुर है, न्यू दिल्ली, रांची और तिरुवनंतपुरम है। तो यहाँ पे इनके इनमें से आप कहीं पे भी आप ये सिटी आप चूज़ कर सकते हैं जो आपके पास में हो, उन सिटी को आप चूज़ कर लें, जिससे कि क्या है कि आप नियर बाई एग्ज़ाम दे पाएँ। तो यहाँ पे तीन सिटीज़ को यहाँ पे चूज़ करना है, तो मैं जल्दी से तीन सिटी को यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ पहले। तो ये तीनों सिटी मैंने अपने अनुसार चूज़ कर ली यहाँ पे। और अब आगे नेक्स्ट अपन को यहाँ पे क्या करना है, अपना रिसेंट पासपोर्ट साइज फ़ोटो यहाँ पे कलर फोटो की बात की है, तो यहाँ पे अपन को अपलोड करना है। तो मैं click here to upload photo पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे अब मैं अपना फ़ोटो यहाँ पे ब्राउज़ करके अपलोड कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ब्राउज़ किया फाइल में जाके और मैंने अपना जो लेटेस्ट फ़ोटो है उसको मैं यहाँ पे अपलोड कर देता हूँ। ये देखिए सक्सेसफुली यहाँ पे अपलोड हो चुका है। इसको क्लोज़ कर देता हूँ। अब चलते हैं अपन सिग्नेचर के लिए।
तो यहाँ पे मैं क्लिक here to upload पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे मैं अपने सिग्नेचर को अपलोड कर देता हूँ। यहाँ अब यहाँ पे एक आपको कैप्चा फिल करना है, तो यहाँ पे मैं कैप्चा फिल कर लेता हूँ। अब मैं इसको फाइनली सबमिट कर देता हूँ। ये पूछ रहा है are you want to submit, तो मैं यहाँ पे सबमिट कर देता हूँ ओके क्लिक करके। ये देखिए इस प्रकार से अपना फॉर्म ये फिल हो चुका है। और अब इसका यहाँ से आप प्रिंट लेके को आप सेव कर लें इसका प्रिंट आउट, जिससे कि क्या होगा भविष्य में आपको किसी भी रेफरेंस के लिए ज़रूरत पड़े तो आप इसको सेव कर सकते हैं। तो ये मैं इसको यहाँ से सेव कर लेता हूँ एज अ पीडीएफ। यहाँ से अब मैं इसको सेव। इस प्रकार से आप ISRO SAC के अंदर एग्जामिनेशन सिटीज़ को आप चूज़ कर सकते हैं इजीली से, और फोटो और सिग्नेचर आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और साथ ही में अगर आपको कोई भी इश्यू आता है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और हमारी टीम आपकी हेल्प ज़रूर करेगी, आपका फॉर्म ऑनलाइन फिल भी कर देगी। आप आपके रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड के साथ आप फ़ोटो और सिग्नेचर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, जिसकी मदद से हमारी टीम आपसे संपर्क करके कुछ मिनिमम चार्ज के साथ आपका फॉर्म फिलअप कर देगी। धन्यवाद दोस्तों।